Namaskar Dosto, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Basudev Homoeo में। आज की वीडियो में जानेंगे photophobia यानी प्रकाश की असहनीयता के बारे में। इसके अलावा जानेंगे photophobia ke kaaran, photophobia के लक्षण एवं photophobia की समस्या से छुटकारा दिलाने वाली होम्योपैथिक दवाओं के बारे में।
तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। और अगर आपने हमारा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन प्रेस कर लें ताकि जब भी हम अगली वीडियो अपलोड करें तो आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके।
दोस्तों, photophobia एक ऐसी स्थिति है जिसमें तेज रोशनी आंखों को चोट पहुंचाती है। इस स्थिति को प्रकाश संवेदनशीलता भी कहा जाता है। यह एक सामान्य लक्षण है जो कई अलग-अलग स्थितियों से जुड़ा है, जिसमें मामूली जलन से लेकर गंभीर चिकित्सा स्थिति तक शामिल है। आइए जानते हैं photophobia ke kaaran. माइग्रेन, मस्तिष्क को प्रभावित करने वाली स्थितियां, इंसेफ्लाइटिस, आंखों को प्रभावित करने वाली स्थिति, कॉर्निया का घर्षण, आंख आना एवं ड्राई आई सिंड्रोम। आइए जानते हैं photophobia के लक्षणों के बारे में। दोस्तों, photophobia का रोगी आंखों पर पड़ने वाली रोशनी को सहन नहीं कर पाता। रोशनी से सामना होने पर उसे आंखों में तेज दर्द या असहजता महसूस होने लगती है। हालांकि यह अन्य फोबिया से अलग है क्योंकि इसमें भय या डर की अनुभूति होने के बजाय रोशनी या लाइट से परेशानी और पीड़ा होती है। दोस्तों, आइए जानते हैं photophobia की होम्योपैथिक दवाइयों के बारे में। पहली दवा Euphrasia. Photophobia के इलाज के लिए मुख्य दवा Euphrasia है। Euphrasia 30 पोटेंसी की 2 बूंद दिन में 2 बार जुबान पर प्रयोग करनी चाहिए। केस 2, यदि सूखी आंखों के साथ photophobia के लक्षण हो तो Belladona 30 पोटेंसी की 2 बूंद दिन में 1 बार जुबान पर प्रयोग करनी चाहिए। केस 3, आंसू के अत्यधिक प्रवाह के साथ photophobia के लक्षण हो तो Conium 30 पोटेंसी की 2 बूंद दिन में 1 बार जुबान पर प्रयोग करनी चाहिए। केस 4, सिर दर्द के साथ यदि photophobia के लक्षण हो तो Glonine 30 पोटेंसी की 2 बूंद दिन में 1 बार जुबान पर प्रयोग करनी चाहिए। इस दवा को मंगवाने के लिए नीचे दिए गए नंबर nine eight five two eight seven zero three six zero या nine six six one six four seven four zero four पर संपर्क कर आप हमसे मंगवा सकते हैं। परामर्श नोट: होम्योपैथी में रोग के कारण को दूर करके रोगी को ठीक किया जाता है। प्रत्येक रोगी की दवा उसकी शारीरिक और मानसिक अवस्था के अनुसार अलग-अलग होती है। अतः यदि आप लंबे समय से इस समस्या से परेशान हैं तो बेहतर होगा कि आप चिकित्सक के परामर्श से दवा का सेवन करें।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो हमारे वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और इसी प्रकार की होम्योपैथी से जुड़ी जानकारियां पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।